दोस्तों जियो ने इंडिया के अंदर तीन जियो फ़ोन लॉन्च करे अभी लेटेस्ट, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो इस वीडियो में मैं इन तीनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि अगर आपका बजट जो है नौ सौ रुपये से पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये तक का है तो आपको इन तीनों जियो जियो फ़ोन्स में से जो है कौन सा ख़रीदना चाहिए। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ Jio Bharat V टू। ये एक दोस्तों फोर जी फ़ोन है, सारे ही फ़ोन्स जो है दोस्तों फोर जी है। तो ये भारत we to आपको मिलता है दोस्तों एक हज़ार का, प्राइस इसका वन थाउजेंड है। और दोस्तों कुछ इस तरीके से इसके अंदर आपको मल्टीमीडिया टूल्स और ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे अंदर जो देख लेते हैं तो कैलेंडर का ऑप्शन देखने को मिलता है कुछ इस तरीके से। डिस्प्ले मिलती है वन पॉइंट सेवन इंचज़ की, टॉर्च का ऑप्शन भी इसके अंदर आपको दिया गया है। तो सिंपल बेसिक फ़ोन आपको मिलता है, कीपैड कुछ इस तरीके से। बाकी जो भी फीचर्स है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो एक हज़ार का अगर आपका बजट है तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। इसके अंदर आपको जो है डिस्प्ले के जो कलर्स मिलते हैं नॉर्मल टाइप के मिलते हैं और फीचर्स भी नॉर्मल दिए गए हैं। ब्लूटूथ इसके अंदर आपको मिल जाता है, पाँच सौ बारह एम बी रैम दी गई है, चार जी बी इंटरनल स्टोरेज मिलती है, तो रैम भी ठीक ठाक है और स्टोरेज तो काफ़ी सही मिल जाती है। ब्लूटूथ भी दिया गया है, बाकी वाईफाई इसके अंदर आपको नहीं मिलता, कैमरा मिल जाता है। बाकी जो है इसकी परफॉर्मेंस अगर मैं आपको दिखाऊं तो थोड़ा सा आप जो है मतलब वही पुराना ज़माना याद आ जाएगा, बहुत ही अजीब टाइप का कैमरा ही देखने को मिलता है इसके प्राइस को देखते हुए। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी आप देख सकते हैं, यहाँ पे Jio Bharat की जो है ब्रांडिंग मिलती है। कीपैड जो है ऊपर के जो है आपको नेविगेशन के मिलते हैं और जो है फ़ोन उठाने काटने का ये सब तो शाइनिंग मिल जाती है कुछ इस तरीके से ब्लैक कलर में ये सारे। नीचे के बटन्स जो हैं दोस्तों वो आपको ब्लू कलर में मिलते हैं, काफ़ी ग्लॉसी डिज़ाइन इसके अंदर आपको मिल जाता है फ्रंट से भी। और जो है लॉक खोल लेते हैं इसका। इसके अलावा दोस्तों साइडों से अगर आप इसका डिज़ाइन देखेंगे तो कुछ इस तरीके से मिल जाता है। बैक साइड से आप देख सकते हैं कैमरे का मॉड्यूल कुछ इस तरीके से ब्लैक कलर में दिया गया है, बहुत ज़्यादा ग्लॉसी फिनिश में। बीच में आपको जियो की ब्रांडिंग मिलती है और कुछ इस तरीके से मोटा सा फ़ोन ये मिलता है आपको। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो हेडफोन जैक, चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है और साइड से जो है ये काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी है ऊपर के पार्ट से। स्मार्टफोन को तो हम हमेशा बाहर बाहर से ही देखते हैं, रिव्यू करते हैं। बाकी दोस्तों इनको तो बिल्कुल ही खोल के अंदर से भी देख सकते हैं, बैटरी निकाली जा सकती है। एक हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है। बैटरी बैकअप एक दिन का आराम से मिल जाएगा। बाकी कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको नॉर्मल टाइप की मिलती है। तो अगर आपको दोस्तों जो है एक हज़ार रुपये में जो है फोर जी फ़ोन ख़रीदना है अपने लिए तो आप इसको देख सकते हैं। अगर आपको डिस्प्ले का साइज़ इसका समझ आ जाता है, थोड़ा छोटा डिस्प्ले साइज़ है, बाकी क्वालिटी वाइज जो है ठीक ठाक आपको मिल जाता है क्योंकि प्राइस ही काफ़ी ज़्यादा कम है। फोर जी आपको मिल जाता है, बैटरी बैकअप एक दिन का आराम से मिल जाएगा, कीपैड की क्वालिटी सही है। बाकी दोस्तों फीचर्स वगैरह जो है नॉर्मल टाइप के आपको देखने को मिलते हैं। इसके अंदर कैमरे की परफॉर्मेंस भी बहुत ही ज़्यादा एवरेज है, मतलब बहुत ही ज़्यादा मुझे इसकी थोड़ी डाउन ही लगी कैमरे की परफॉर्मेंस, थोड़ा और ज़्यादा बेटर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। अब चलिए बात करते हैं अगले फ़ोन की जो कि है Jio Bharat B1। अभी आपको मिलता है दोस्तों इससे दो तीन सौ रुपये महंगा। अब इसके अंदर दोस्तों बी वन के अंदर जो है कुछ इस तरीके से सबसे बड़ा फ़र्क ये मिलता है, डिस्प्ले का साइज़ बड़ा दिया गया है टू पॉइंट फोर इंचज़ के आसपास। कीपैड की जो क्वालिटी इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कीपैड मिल जाते हैं। इसका साइज़ भी बड़ा है दोस्तों और कीपैड की जो क्वालिटी है वो भी ज़्यादा अच्छी इसके अंदर आपको दी गई है। तो बटन्स की जो क्वालिटी है दोस्तों वो भी काफ़ी अच्छी है। फीचर्स वगैरह इसके अंदर भी आपको उसी टाइप के देखने को मिलते हैं।
पाँच सौ बारह एम बी इसके अंदर आपको रैम दी गई है, चार जी बी इंटरनल स्टोरेज इसके अंदर आपको मिल जाती है। वॉइस रिकॉर्डर यहाँ पे आपको जो मिल जाता है कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे आपको जो है दोस्तों कुछ इस तरीके से टॉर्च का ऑप्शन दिया गया है। बाकी इसकी टॉर्च की जो लाइट है वो भी थोड़ी ज़्यादा बेटर है उससे, तो तीन सौ रुपये का ही फ़र्क है, लेकिन इसके अंदर आपको डिस्प्ले का साइज़ में ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा, डिस्प्ले साइज़ इसमें बड़ा मिल जाएगा। और दोस्तों फ़ोन भी थोड़ा ये ज़्यादा सॉलिड है, ज़्यादा हैवी है, बिल्ड क्वालिटी इसकी ज़्यादा अच्छी लग रही है, लेकिन वाईफाई इसके अंदर भी नहीं है। कैमरे की परफॉर्मेंस इसकी भी एवरेज ही है। तो कुछ इस तरीके से जो है दोस्तों इसमें आपको फीचर्स मिलते हैं। बाकी एक तो डिज़ाइन का फ़र्क आपको मिलता है, बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, डिस्प्ले का साइज़ बड़ा है। और दोस्तों इसके अंदर आपको जो है ना बैटरी भी ज़्यादा अच्छी दी गई है। डिज़ाइन इसका थोड़ा सिंपल सोबर है, लेकिन ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है, मतलब ऐसा बचकाने टाइप का नहीं लग रहा, तो ज़्यादा अच्छा मिल जाता है इसके अंदर आपको डिज़ाइन। कैमरे के पास में आपको स्पीकर दिया गया है, सिंपल सोबर इस तरीके से डिज़ाइन में कैमरा दिया गया है, जियो की ब्रांडिंग है। और दोस्तों इसी के साथ जो है नीचे की तरफ आपको चार्जिंग पोर्ट और जो है टाइप सी पोर्ट तो नहीं दिया गया। और दोस्तों हेडफोन जैक भी मिल जाता है इसके अंदर। बैक पैनल हटा लेते हैं, इसकी भी बैटरी जो है चलते हुए फ़ोन की निकालते हैं। बचपन में याद है आपको, चलते हुए फ़ोन की बैटरी मत निकाली वरना ख़राब हो जाएगा फ़ोन कभी भी, तो वो चीज़ जो है हैंग हो जाता था फ़ोन, तो यही करना पड़ता था। बाकी दोस्तों अंदर से कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। बैटरी इसमें आपको बड़ी दी गई है दो हज़ार एम एच की, तो एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा। और ज़्यादा बढ़िया इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है, फोर जी है ये भी, वाईफाई नहीं है बस इसके अंदर। तो आप जो है दोस्तों Jio Bharat B1 देख सकते हैं, ये भी आपको बढ़िया मिल जाता है। तीन सौ रुपये महंगा है, लेकिन मुझे ये ज़्यादा बढ़िया लग रहा है उससे we to से, क्योंकि तीन सौ रुपये का ही फ़र्क है प्राइस में, लेकिन डिस्प्ले ज़्यादा बढ़िया है, बैटरी ज़्यादा अच्छी है। इसी के साथ इसको यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है वो थोड़ा और ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। और बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, कीपैड की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, बटन्स वगैरह ज़्यादा अच्छे हैं, तो ज़्यादा कन्वीनियंट रहता है। बड़े बुजुर्ग को अगर आपको देना है फैमिली में तो उनके लिए भी ज़्यादा बेटर रहेगा। थोड़ा खुले खुले बटन है, चिपके चिपके नहीं है कुछ इस तरीके से। तो आप जो इसको कंसिडर कर सकते हैं ज़्यादा बढ़िया बैटरी के लिए, डिस्प्ले साइज़ के लिए और ज़्यादा अच्छे डिज़ाइन के लिए। प्राइस में सिर्फ तीन सौ रुपये महंगा है। अब चलिए बात बात करते हैं लेटेस्ट के बारे में, जो कि है Jio Phone Prima. अब इसको तो यूज़ करने का एक्सपीरियंस क्या ही कमाल का है, मतलब आप देखिए क्या ही एनिमेशन आपको देखने को मिलती है, ऐप्स वगैरह उड़ उड़ के आपको देखने को मिलती है, वो भी कीपैड फ़ोन में कुछ इस तरीके से, जो कि आपको दोस्तों मिलता है Jio Phone Prima. ये मिलता है आपको छब्बीस सौ सत्ताईस सौ के आसपास, बाकी पच्चीस सौ का जैसा डिस्काउंट चल रहा है ऑनलाइन तो आप देख लीजिएगा, तो इतने का आसपास इसका प्राइस रहता है, ढाई हज़ार के आसपास। कीपैड की जो क्वालिटी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। अब इसमें जो फीचर्स मिलते हैं ना वो क्या ही आपको भर भर के मिलते हैं। Facebook, Jio store, WhatsApp, Jio cinema, YouTube भी आप इसके अंदर चला सकते हैं। तो सारे फीचर्स इसके अंदर आपको जो है काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। ये भी फोर जी है। और दोस्तों इसके अंदर आपको वाईफाई भी दिया गया है, Jio chat, Jio news, Jio और जो है आपको और भी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। कैमरा इसके अंदर आपको थोड़ा ज़्यादा बेटर है, लहराता कम ही है और उनके तो ज़्यादा ही लहरा रहे हैं कुछ इस तरीके से। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको डिज़ाइन भी थोड़ा अच्छा मिल जाता है, जियो की ब्रांडिंग बीच में मिलती है कुछ इस तरीके से, सर्कुलर प्लेट में जो है कैमरा दिया गया है। और दोस्तों कुछ इस तरीके से स्ट्रिप्स देखने को मिलती हैं जिसमें स्पीकर भी और काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी भी लगती है कुछ इस तरीके से लाइट में जब आप इसको मूव करते हैं।
और दोस्तों प्लास्टिक टाइप का डिज़ाइन दिया गया है तीनों के अंदर कुछ इस तरीके से, काफ़ी चौड़ा ये फील होता है। इसके अंदर आपको जो है दोस्तों फ्रंट कैमरा भी दिया गया है, तो ये चीज़ आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है। अगर आप जो है हज़ार बारह सौ रुपये मतलब बजट और बढ़ा के खर्च करते हैं पच्चीस सौ रुपये के आसपास, तो फ्रंट कैमरा भी है, कैमरे के अंदर फीचर्स भी हैं, कैमरे की क्वालिटी भी लो और स्टैंडर्ड कर सकते हैं आप अपने यूज़ के अकॉर्डिंग, मतलब क्या ही इसमें डिफरेंस आएगा। गैलरी, इसी के साथ file manager, music, video, FM radio, आपके स्मार्टफोन के अंदर भी क्या ही फीचर्स होंगे जिसमें आपको जो है एप्लीकेशंस देखने को मिलती हैं। Call recording, memory cleaner, assistant भी मिल जाता है आपको। और दोस्तों सारी एप्लीकेशंस आपको जो है इसके अंदर प्री इंस्टॉल्ड देखने को मिल जाती है कुछ इस तरीके से। तो कुछ इस तरीके से इसके अंदर आपको फीचर्स दिए गए हैं। सबसे बड़ा फ़र्क जो है ना मुझे इसको लगा यूज़ करने में, एक तो डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है दोस्तों, और यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है आपको जो है ओएस मिलता है इसके अंदर वो ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, एक्सपीरियंस जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है।
और बैटरी इसके अंदर आपको दोस्तों दी गई है अठारह सौ एम एच की।
तो एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप इसके अंदर भी आपको आराम से मिल जाएगा। कैमरे की परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक मिल जाती है। बाकी सबसे बड़ा जो है मतलब आप जब ज़्यादा पैसे खर्च करेंगे ना, जो इसमें आपको बेनिफिट मिलने वाला है वो यही है कि इसके अंदर आपको जो एक्सपीरियंस मिलता है वो ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। वाईफाई भी इसके अंदर आपको दिया गया है। बैटरी कुछ इस तरीके से आपको बड़ी देखने को मिलती है बी टू की तरह, बी सॉरी बी वन की तरह। और दोस्तों इसके अंदर आपको जो है कुछ इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिलते हैं मेमोरी कार्ड लगाने का और दोस्तों जो है सिम लगाने का। तो कुछ इस तरीके से अंदर से सीन है इसका। तो अगर आपका जो है बजट पच्चीस सौ रुपये पच्चीस सौ रुपये के आसपास है तो आप इसको देख सकते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। सबसे बढ़िया तो यही है क्योंकि क्वालिटी वाइज जो फीचर्स है इसमें ज़्यादा बढ़िया है, एप्लीकेशन सपोर्ट भी ज़्यादा मिल जाता है, चलाने में एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहता है। तो मुझे तो दोस्तों प्राइमा ज़्यादा अच्छा लगा, Jio Phone Prima. आपको फिर भी इन तीनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको इन तीनों कीपैड फ़ोन में जियो के कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए Whatsapp पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।